अपने शहर और आसपास की खबरें पाने के लिए हमारे News चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी वाले बटन को दबाएं। दिल्ली में हुई गणतंत्र दिवस परेड में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले ऊना जिला के दो एन सी सी कैडेट्स आज ऊना पहुंचे तो एन सी सी कार्यालय में कैडेट्स की उपलब्धि को लेकर सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। ऊना की बेटी अनुष्का शर्मा ने जहां जूनियर वर्ग में बेस्ट कैडेट्स का अवार्ड अपने नाम करते हुए पी एम नरेंद्र मोदी से जो सम्मान हासिल किया, वहीं गोपाल कृष्ण ने सीनियर वर्ग में himachal का प्रतिनिधित्व किया। ऊना पहुंचने पर दोनों कैडेट्स का एन सी सी कार्यालय में जोरदार स्वागत किया गया।
अ, बेटियों के मामले में हर एक पेरेंट्स को यही कहना चाहूँगा कि बेटियाँ आजकल बेटों से भी ज़्यादा मेहनती हैं, ज़्यादा ओबिडेंट हैं और ये अगर इनको साथ दिया जाए तो ये कोई भी मकाम जो है वो हासिल कर सकती हैं। ये किसी भी फील्ड में एक्सेल कर सकती हैं, पर पेरेंट्स को ये चाहिए कि इनके ऊपर विश्वास रखें और इनका हर स्टेप पर जो है साथ दें, इनको घर से बाहर भेजें, डिफरेंट कंपटीशन में पार्टिसिपेट कराएं, इनको रोकने की कोशिश ना करें।
क्या कितना गर्व महसूस होता है जब बेटी ने इतनी बड़ी अचीवमेंट प्राप्त करी है?
एज ए पेरेंट्स मैं बहुत ही अपने आप को एक सौभाग्यशाली समझता हूँ कि मुझे आज जो ये गौरव हासिल हुआ है ये बेटी की उपलब्धि के कारण हुआ है। अक्सर ये देखा जाता है कि बच्चे पहचाने जाते हैं पेरेंट्स से, पर आज जो बेटी ने हासिल किया है, आज मेरी पहचान जो है वो मेरी बेटी के कारण बनी है। तो मैं यही कहूँगा कि हर एक पेरेंट्स की पहचान जो है वो उसकी बेटी से बने, ऐसा पेरेंट्स को मेहनत करनी चाहिए और ऐसा ही बेटियों को प्लेटफॉर्म देना चाहिए।
जी, धन्यवाद।
और six H P independence company N C C Una के दो नौजवान को दिल्ली में प्रधानमंत्री द्वारा सम्मानित किया गया, इसके बारे में आपका क्या कहना है?
ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात है कि ऊना जिला से जो N C C national cadet corps है, हमारे दो कैडेट्स जो हैं इस स्तर पर अपने रिपब्लिक डे कैंप जो चला था दो हज़ार बीस न्यू दिल्ली पे, यहाँ पे जाकर भाग लिया। इनमें से हमारा एक कैडेट जो सीनियर अंडर ऑफिसर गोपाल कृष्णा है, ये पूरे himachal के तरफ से अकेला कैडेट है जो चुना गया था गार्ड ऑफ ऑनर के लिए पी एम रैली के दौरान। और हमारा जो दूसरा कैडेट है कैडेट अनुष्का, ये हमारे यहाँ से एक यूनिट से कैंप में बेस्ट कैडेट से लेकर himachal का भी बेस्ट कैडेट बनी। आगे जाकर डायरेक्टर की तरफ से ये सेकंड बेस्ट कैडेट हुई थी। फिर भी रिजर्व होने के बावजूद इसने कड़ी मेहनत से पहला स्थान पे जो कैडेट था उसको पार करके आगे जाके बेस्ट कैडेट जो सारे स्टेट से सेवनटीन डायरेक्टरेट्स का आए हुए थे, सभी में से ये सबसे सर्वश्रेष्ठ बेस्ट कैडेट चुना गई चुना गई। और आगे जाकर पी एम रैली के दौरान इसको प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी से गोल्ड मेडल प्राप्त हुआ। ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात है। और ऐसा पहली बार हुआ कि ऊना से एक कोई छात्र क्लास नाइन्थ में जो जवाहर नवोदय विद्यालय पेक्यूवाला में पढ़ती है, इतने स्तर पर नेशनल लेवल पर जाकर बेस्ट कैडेट चुनी गई है।
सर क्या महसूस करते हैं, कितना गर्व महसूस करते हैं जो आपके ये दो बच्चे जो चुने गए?
ये मेरे लिए बहुत गर्व की बात है। मैं तो चाहूँगा हमारे यहाँ से जो himachal के कैडेट्स हैं, इनका बहुत सारा पोटेंशियल है। ये सिर्फ एक उनके अंदर एक झिझक रहता है कि हम आगे जाके कुछ काम ना करें, बढ़े ना। मैं चाहूँगा कि ये कैडेट्स एक कदम आगे बढ़ाए, अपने आप रास्ता खुलता हुआ चला जाएगा। कोशिश नहीं करने पर हार वैसे ही है, इससे बेहतर है कि आप आगे बढ़ें, कोशिश करें, पार्टिसिपेट करें। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, आप हार जाओगे, पर अगर जीत गए तो आपका स्तर, आपका गर्व से महसूस, आप अपने पेरेंट्स, अपने इलाके के, अपने स्कूल, अपने परिवार, सबका आप गर्व महसूस करवाओगे।
सर नेक्स्ट स्टेप बढ़ाने के लिए आप बोल तो रहे हैं सर, क्या आप क्या आप, आप आपकी अपनी सपोर्ट भी रहेगी इनको आगे बढ़ाने के लिए?
हाँ जी, जब तक मैं यहाँ पे हूँ, मेरे यहाँ पे एक पोस्टिंग ऊना ज़िला में है एज एन सी सी का सी ओ। मैं हमेशा कोशिश करूँगा यहाँ पे कैडेट्स को मोटिवेट कराने के लिए। सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है मोटिवेट कराना कोई भी काम को हासिल करने के लिए। मैं मोटिवेट कराता रहूँगा कैडेट्स को यहाँ पे कि ऐसे ही जाके अपना नाम आगे रोशन करें।
Thank you sir.
में ऊना को पहली बार मेरा का अवार्ड मिला है, आप कहाँ के विद्यार्थी हो?
हाँ जी सर, मैं government post graduate college Una का विद्यार्थी हूँ। मैं वहाँ पे अपनी बी कॉम फाइनल ईयर का छात्र हूँ।
इधर देखना क्या।
फर्स्ट टाइम आपने ऊना को रिप्रेजेंट किया दिल्ली के अंदर, क्या फ़र्क लगा आपको?
मैं मैंने पिछले साल भी इस फील्ड में ट्राई किया था, बट पिछले साल मैं आई जी सी जो इंटर ग्रुप कंपटीशन रोपड़ में ऑर्गेनाइज़ किया होता है, मैं वहाँ से आउट आउट हो गया था। तो मैंने सोचा कि अगर मैं वहाँ तक पहुँचता था तो थोड़ी मेहनत और करता तो शायद मैं दिल्ली तक पहुँच जाता। इस बार मेरा मेन मोटो यही था कि दिल्ली तक पहुँचना। इसके लिए मेरे कर्नल सर और मेरे पेरेंट्स, मेरे जितने भी मेरे सहपाठी कैडेट्स, उन्होंने मेरा बहुत साथ दिया, मेरे को मोटिवेट किया, मेरे को इंस्पायर किया कि इस बार तू फिर जा, क्या पता इस बार लक तेरा, मेरा हार्डवर्क ने मेरा बहुत साथ दिया।
गोपाल जी, ऊना में नशे करके लोग काफ़ी बच्चे भड़के हुए हैं, तो इसके लिए युवा को क्या संदेश देंगे आप?
हाँ जी सर, नशा हर कि, किसी चीज़ का सलूशन नहीं है। नशे में नशे में लड़के तब पड़ते हैं जब उनको कोई वे नहीं मिलता आगे जाने का, कोई उनको मोटिवेट, कोई इंस्पायर नहीं करता, तब वो मेनली तभी वो नशे के अंदर जाते हैं। अगर एन सी सी एक ऐसा वे प्रोवाइड कर रही है, जै, जैसे यूथ, एन सी सी का मेन मोटो ही यही है कि उसको यूथ को एक पाथ प्रोवाइड करना ताकि वो अपने अपने जो लक्ष्य है उसको हासिल कर सके।
इसके बारे में मैं यही कहना चाहूँगी कि मुझे प्रधानमंत्री जी द्वारा एक मेडल और एक बैटन से नवाजा गया। मेरा मानना है कि ये सब मेरे संघर्ष और मेरे कठिन परिश्रम का जो फल है वो मुझे प्राप्त हुआ।
मेरे साथ साथ मेरे स्कूल के प्रिंसिपल, टीचर्स, मेरे कमांडिंग ऑफिसर कर्नल संकेत दियो, मेरे पेरेंट्स, मेरे भाई बहन और जितने भी लोग मेरी ट्रेनिंग से जुड़े हुए थे, उन सभी के बदौलत मैं आज यहाँ तक पहुँची हूँ। वह क्षण कुछ और ही थे जब प्रधानमंत्री, हमें जब पता चला कि हम बेस्ट कैडेट हैं और हमें प्रधानमंत्री जी खुद अपने हाथों से सम्मानित करने वाले हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि आखिरकार उस समय मुझे ऐसा लग रहा था कि जो भी छः सात महीने से मैं कठिन परिश्रम कर रही थी, उसे उसका फाइनली मुझे एक अच्छा फल प्राप्त हुआ।
अनुष्का जी, ये ज़िंदगी में आपकी पहली बार हुआ कि आपने एक इतनी बड़ी परेड को अगुवाई किया। क्या लगता है कि आ, आने वाले समय में आप किस लक्ष्यों को पार करेंगे?
मेरा मानना है कि इंसान को अपनी ज़िंदगी में छोटे छोटे लक्ष्य रखते रहना चाहिए और उन्हें पूरा करने के लिए कठिन परिश्रम करना चाहिए। इसके बाद मेरा अगला, जैसे कि मैं अभी वहाँ पर बेस्ट कैडेट रही हूँ, फिर इसके बाद मेरा अगला लक्ष्य है कि मैं अपनी पढ़ाई में भी अच्छा करूँ और जो मेरा एम है, यानी मैं बड़े होकर साइंटिस्ट बनना चाहती हूँ, डी आर डी ओ में जाना चाहती हूँ, तो वो भी मैं पूरा कर सकूँ। और हाँ, मैं इसके लिए परिश्रम करती रहूँगी, जो भी मुझे करना होगा अपनी तरफ से मैं वह हर कार्य करूँगी।
आप जो युवा को क्या संदेश देना चाहें?
मैं इस युवा पीढ़ी को यही संदेश देना चाहूँगी कि आप कठिन परिश्रम करते रहें और अपने देश की भलाई के लिए अपना योगदान ज़रूर दें। मैं उनसे ये भी कहना चाहूँगी कि वे एन सी सी से जुड़ें, क्योंकि एन सी सी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर ज़रूरी नहीं कि हम लोग अगर हमें आर्मी में या नेवी में जाना है हम तभी आ सकते हैं। एन सी सी हमारे व्यक्तित्व का विकास करती है, वो हमारी पर्सनालिटी को एनहेंस करती है। एन सी सी में आकर हमें इतना एक्सपोजर मिलता है, क्योंकि हम में से कोई भी आम आदमी ये सोच नहीं सकता कि उसे प्रधानमंत्री जी से मिलने का मौका मिलेगा, बट एन सी सी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो इंसान को सुधारता है और यहाँ पे एन सी सी से जुड़कर हम अपने देश की भलाई के लिए भी अच्छा योगदान दे सकते हैं।
अनुष्का जी, आपका प्रेरणा स्रोत कौन रहा है और इस आप यहाँ अब मकाम तक पहुँचे हैं, आप किसको अपना मतलब वो देना चाहेंगे, श्रेय देना चाहेंगे?
मैं अपनी इस सफलता का श्रेय अपने कमांडिंग ऑफिसर कर्नल संकेत दियो और इसी के साथ साथ अपने पापा जो कि मेरे फादर हैं मिस्टर बलविंदर कुमार, उन दोनों को देना चाहूँगी, क्योंकि जब भी मुझे कोई भी मुश्किल आई या फिर जब भी मैं थोड़ा स्ट्रेस या प्रेशर में आकर कहीं मैं टूटने लगी, तो उन दोनों ने मेरी हौसला अफजाई करी, मुझे मोटिवेट किया, मुझे कहा कि ऐसा कोई काम नहीं है जो आप नहीं कर सकते, बस हमें ज़रूरत है कि हम लोग खुशी से उस कार्य को अच्छी तरह करते रहें।
Encounter News Una से सुशील पंडित के साथ रोहित शर्मा की रिपोर्ट।